नमस्कार, मैं हूं निशित दुबे, आप देख रहे हैं kashish news का Top 5 News में आपका स्वागत है। बढ़ते हैं खबरों में आगे। आपको बता दें कि माफिया atikahmad के बेटा अरशद और शूटर गुलाम का एनकाउंटर हो गया है। जी हां, आपको बता दें कि यूपी पुलिस ने गुरुवार को मार गिराया है उन दोनों को और दोनों उमेश पाल मर्डर केस में वांटेड थे। दोनों पर पाँच पाँच लाख रुपए का इनाम था और पुलिस के मुताबिक इनके पास विदेशी हथियार भी मिल, मिले हैं और एनकाउंटर झांसी में परीक्षा डैम के पास एसटीएफ ने किया है। और Prashant Kumar ADG law and order ने बताया कि इनपुट थे कि रास्ते में काफिले पर हमला करके अतीक को छुड़ाने की प्लानिंग की जा रही है और इसे देखते हुए स्पेशल फोर्सेस लगाई गई थी। एसटीएफ की कार्रवाई के दौरान अतीक की प्रयागराज कोर्ट में पेशी चल रही थी। बेटे के एनकाउंटर की खबर सुनकर वो रोने लगा, गला सूखा तो पानी मांगा और सिर पकड़कर बैठ गया। तो दिल्ली में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार विपक्षी एकता को मजबूत करने के लिए विभिन्न दलों के नेताओं से भेंट मुलाकात कर रहे हैं। जी हां, आपको बता दें कि आज डी राजा और सीताराम येचुरी से मुलाकात कर एक प्लेटफॉर्म पर आने की अपील की। तो वहीं मांझी ने गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात कर बिहार की सियासत को और गर्म कर दिया है। महागठबंधन में शामिल हम पार्टी के सुप्रीमो और पूर्व सीएम jitanrammanjhi ने दिल्ली में देश के गृह मंत्री अमित शाह से उनके आवास पर मुलाकात की। हालांकि अमित शाह से मुलाकात के बाद एनडीए में वापसी के अटकलों से jitanrammanjhi ने साफ इनकार कर दिया है। उन्होंने कहा कि राजनीति में ऐसा काम ही होता है कि जब किसी के साथ रहने के लिए कसम खाई जाती है तो मैंने कसम खा ली है और नीतीश जहां हैं मैं वहां रहूंगा और उनमें प्रधानमंत्री बनने के सारे गुण हैं। वो बहुत ईमानदार प्रयास कर रहे हैं कि वो पीएम बने या ना बने, लेकिन विपक्षी एकता एकजुट हो। तो लैंड फॉर जॉब मामले में लालू परिवार की मुश्किलें कम होने के नाम नहीं ले रही। जी हां, आपको बता दें कि अब लालू की बेटी चंदा यादव से लैंड फॉर जॉब्स केस में ईडी की टीम पूछताछ कर रही है। इसके पहले लालू, राबड़ी, मीसा और तेजस्वी से पूछताछ हुई, फिर बुधवार को रागिनी से पूछताछ की गई थी। और लैंड फॉर जॉब स्कैम के तार आरजेडी नेता लालू यादव से जुड़े हुए हैं। नौकरी के बदले जमीन लेने के घोटालों में लालू, उनकी पत्नी राबड़ी समेत परिवार वालों पर रेलवे में नौकरी दिलाने के बदले जमीन लेने का आरोप है। और इस मामले में सीबीआई ने मई 2022 में लालू और उनके परिवार के सदस्यों पर भ्रष्टाचार का नया केस दर्ज किया था। तो झारखंड की राजधानी रांची में ईडी ने आईएएस छवि रंजन पर शिकंजा कसा है। जी हां, आपको बता दें कि जमीन घोटाला मामले में ईडी की टीम उनके कई ठिकानों पर छापेमारी कर रही है। ईडी अधिकारियों ने छवि रंजन के पश्चिम बंगाल, बिहार और झारखंड में स्थित कई ठिकानों पर छापा मारा है। बता दें आपको कि छवि रंजन रांची के उपायुक्त रह चुके हैं। कहा जा रहा है कि ईडी अधिकारी पश्चिम बंगाल में दो और जबकि बिहार में एक ठिकाने पर छानबीन की और रांची और जमशेदपुर में स्थित ठिकानों की भी तलाशी ली गई है। निलंबित आईएएस पूजा सिंघल के बाद अब झारखंड के एक और आईएएस अधिकारी के घर पर छापेमारी हुई है। आईएएस छवि रंजन फिलहाल समाज कल्याण विभाग के निदेशक पद पर तैनात है।
तो सारण के सोनपुर में पंजाब नेशनल बैंक एक ब्रांच में दिन दहाड़े लूट कांड की घटना को अंजाम दिया गया है। जी हां, आपको बता दें कि इस दौरान पांच बदमाशों ने होमगार्ड के दो जवानों को गोली भी मार दी है और उनमें से एक की मौत हो गई है, उसे सिर में गोली लगी है, दूसरे को सीने पर गोली मारी गई है, उससे गंभीर हालत में पटना के पीएमसीएच में रेफर कर दिया गया है। लूटी गई रकम फिलहाल 12 लाख बताई जा रही है। हालांकि सारण एसपी गौरव मंगला के मुताबिक लूट की पूरी रकम की जानकारी अभी नहीं मिल पाई है। लूट के बाद बैंक के बाहर फायरिंग करते हुए सभी बदमाश भाग गए हैं। घटना डीआरएम ऑफिस के पास की ब्रांच की है। बताया जा रहा है कि दोपहर करीब साढ़े बारह बजे बैंक के अंदर बदमाश दाखिल हुए थे। बैंक के अंदर लगे सीसीटीवी कैमरे में ये पूरी वारदात कैद हो गई। सीसीटीवी में दिख रहा है कि रोज की तरह बैंक में काम चल रहा है, तभी पांच लड़के बैंक के अंदर दाखिल होते हैं। थोड़ी देर में सभी अपने जेब से पिस्टल निकालते हैं और जैसे ही गार्ड एक्टिव होते हैं तो अपराधी सीधे फायर करना शुरू कर देते हैं। तो top 5 news में इतना ही। अगर आप हमारी वीडियोस को YouTube पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। वीडियो को लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करिए और चैनल को हमारे सब्सक्राइब करिए। अगर आप हमारे वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और फेसबुक पेज को फॉलो करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। जल्द मिलते हैं नए सोच और शुरुआत के साथ, तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार।